Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो directorate of education G N C T of Delhi की तरफ से 27 अक्टूबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है, worksheet number 98 class 1 के लिए वर्कशीट है। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Hello children, how are you? Hope you are healthy and fine. तो कैसे हैं आप सब, और आशा करते हैं हम कि आप जो है स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Students, with the help of some activities given below, let us learn about sounds that animals and birds make today. तो आज हम कुछ एक्टिविटीज़ की मदद से जो कुछ एनिमल्स और जो बर्ड्स हैं वो कुछ आवाज़ें निकालते हैं, तो आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। तो animal sounds, animal sounds. Let us make some animal sounds. A pig says oink oink. A dog says baw baw. A cow says moo moo. A cat says meow meow. तो पिग कैसे करता है? Oink oink. Dog baa baa. Cow moo moo. Cat meow meow. Animal sounds, animal sounds. Let us make some animal sounds. तो फिर से हम कुछ और आवाज़ें निकालते हैं एनिमल्स की। A bird says tweet tweet. तो एक पक्षी कैसे बोलता है? Tweet tweet. A sheep says baa baa. एक जो आ, वो होती है भेड़ होती है वो कैसे बोलती है? Baa baa. A horse says neigh neigh. तो घोड़ा कैसे करता है? Neigh neigh. A duck says quack quack. और जो बत्तख होता है वो कैसे करता है? क्वैक क्वैक। तो animal sounds, animal sounds, let us make some animal sounds. तो हमने जो है कुछ जो जानवर होते हैं उनकी आवाज़ों को देखा कि कौन कैसी आवाज़ निकालता है, और ये सारी उन जानवरों की पिक्चर्स है। जैसे ये है पिग, ये है काउ, ये है कैट, ये है डॉग, ये है शीप, ये है हॉर्स, ये है ट्वीट, ये है जो बर्ड, डक, और ये है बर्ड। ठीक है, अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Match the animals with the sounds that they make. ये साउंड दी हुई है और ये एनिमल्स दिए हुए हैं, तो जो एनिमल की जो साउंड है उसको उससे मिलाना है। तो जैसे ने ने कौन करता है? हॉर्स करता है ना, हमने अभी ऊपर पढ़ा है। बा बा कौन करता है? शीप। रोर कौन करता है? दहाड़ता कौन है? ये शेर करता है, तो लायन। म्याऊं कौन करता है? कैट। और मुंह ये करती है काउ। ठीक है, Let us try to draw a cow with the help of pictures given below. You may take the help of your elders. तो ये एक काउ की हम पिक्चर ड्रॉ करके देखते हैं। इसी तरीके से आप ऐसे ही स्टेप वाइज जो है और अपने बड़ों की मदद ले सकते हैं इसके लिए, और इसको एक काउ को ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ करा, अब उस सर्कल में इस तरीके से ये चीज़ ड्रॉ करके फिर नीचे ये पैर लगा दिया थर्ड स्टेप में। फोर्थ स्टेप में क्या किया, इसके जो ईयर्स हैं वो लगा दिए। फिफ्थ स्टेप में जो इसके हॉर्न्स है, जो सींग है वो लगा दिए। सिक्स स्टेप में इसकी आईज़ और ये नोज़, ठीक है, नॉस्ट्रिल्स जो हैं। और फिर सेवेंथ स्टेप में इसमें जो है ये स्पॉट्स इसकी बॉडी पे ये बना दिए। एट्थ स्टेप में इसकी जो टेल है, पूंछ, वो लगा दी। और नाइन्थ स्टेप में क्या था, इसके जो ये है जहाँ से दूध निकलता है तो ये कर दिए। और लास्ट जो स्टेप है उसमें हमने कलर फिल कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी जो काव है वो बनकर तैयार हो गई बहुत इजी स्टेप से। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि जानवरों की आवाज़ों से बच्चों का परिचय करवाएं और उन्हें विभिन्न जानवरों की आवाज़ों को पहचानने के लिए प्रेरित करें। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी सभी को बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।